कहिए तू आ।
तू आ रूह आ, ये बंधन सभी तो मेरे खुदा। तू आ। आइए सब कहिए, मैं कुछ भी नहीं, मैं कुछ भी नहीं हूँ
तेरे
आए सब कहिए, अपने आप को खाली कीजिए, आजिज कीजिए और कहिए, खुदा पाक रूह, मैं कुछ भी नहीं हूँ। दे अपनी हुजूरी, दे अपना मसा। तू आ, शानदार। मुझे अपनी राहों पे चलना सिखा।
मुझे अपनी राहों पे चलना सिखा।
सब मिलके मुझे अपनी राहों
राहों पे चलना सिखा।
मसीहा की मानिंद मुझे तू बना।
मसीहा की मानिंद मुझे तू बना।
मेरे इन लबों पे ये
तू आ।
सब कहे, मेरे इन लबों पे, मेरे इन लबों पे यही है दुआ।
तू आ।
मैं कुछ भी नहीं, मैं कुछ सिवा। तू आ। अपना मसा।
तू आ।
दुआ,
तू आ।
वंडरफुल जीसस। खुदावंद तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं। तेरे कलाम में कुदरत पाई जाती है। आए चंद लम्हे खुदा के कलाम को अपने अंदर रिसीव करने के लिए पाक रूह को मौका दें, उसको कहें कि पाक रूह मेरे से कलाम कर, आज का कलाम मेरी जिंदगी के लिए हो, रहनुमाई के लिए हो, मेरी डायरेक्शन हो, क्योंकि कलाम ही वो असूल हैं, वो प्रिंसिपल्स हैं जो पाक रूह हमारी जिंदगियों के अंदर कायम करता है, ताकि हम खुदावंद की मानद बन सकें, पाक हो सकें। हम उसका घराना है, उसकी फैमिली हैं, और खुदा का घराना पाक है। कोई ऐसी तस्वीरें जो खुदावंद तेरे कलाम के अगेंस्ट काम करती हैं, मुतहरक होने की कोशिश करती हैं, ऐसे ख्याल जो तेरे कलाम के अगेंस्ट आते हैं, यीशु के नाम से उनको कैंसल करता हूं, ताकि हमारी सारी गुफ्तगू बाबरकत हो और हम तेरे कलाम मुकद्दस से सीख सकें और बरकत पाएं। जिस तरह तूने हमारे हमदो सना में बरकत दी, दुआओं और परस्तिश के वसीले से हमने बरकत पाई, इसी तरह कलाम में भी हमें ब्लेस कर, तेरा नाम जलाल पाए, यीशु मसीह के नाम से, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू। तशरीफ रखें। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत, जलाली और कुदरत वाले नाम में आप सब की खिदमत में मैं सलाम पेश करता हूं और आपकी सलामती खुदा से मांगता हूं। ओके, आ, आज हम में से कोई ऐसा जो पहली दफा, अ, क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान में, अ, आया हुआ है, वो अपनी जगह पे खड़े हो सकते हैं। Who is first time is joining us as a family Christian Fellowship of Pakistan में? खड़ा कर। ओके, वार्म वेलकम, जोरदार क्लैपिंग, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और इस खानदान में ये Christian Fellowship of Pakistan family है। अ, मैं चाहूँगा प्लीज़ आप बैठ जाएं, अ, लेकिन एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। अभी पास्टर फान ने मेरे को कहा कि थोड़ा सा आगे आना है, तो थोड़ा से आप खड़े होके, पीछे मेरे ख्याल जगह कम हो गई है लोगों के लिए, तो थोड़ा थोड़ा आप आगे आ जाएं।
ताकि पीछे जो लोग मुश्किल में हैं उनको कहीं ना कहीं स्पेस मिल सके बैठने के लिए। Thank you very much आपके कॉपरेशन के लिए, खुदा का शुक्र है। ओके, सो अशर्स प्लीज इसको, अम, जल्दी से करें ताकि टाइम हमारा बच सके। एज यूजुअल हम, चूँकि मैं पासबानी खिदमत में साथ हूँ भाई साहब के, तो कुछ चीज़ें हम बेहतर की, बेहतर भी करने की कोशिश कर रहे हैं। तो खुदा का कलाम सुनाने से पहले एक मैं एक दो बातें मैं ज़रूर आपसे करूंगा कि जो हमारे मेंबर हैं, <clears throat> क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान के बाकायदा मेंबर हैं, प्लीज़ अपनी मेंबरशिप कंफर्म करें। जो हमारी पास्टरल टीम आपको विजिट करती है उनसे मेक श्योर हो कि आपकी जो मेंबरशिप है वो कंफर्म है। अ, जल्द मेंबरशिप फॉर्म भी हम तैयार करने लगे हैं और उसमें भी आपका डेटा हमारे पास आ जाएगा, ताकि हम एक डेटाबेस तैयार कर रहे हैं, हमें पता चले कि हमारे ख़ानदान एक्चुअल कितने हैं, जिनको हमने सर्व करना है, जिनको हमने खिदमत देनी है, जिनको हमारी पास्टरल केयर मुहैया होनी चाहिए, जो हमारी जिम्मेदारी का हिस्सा बनेंगे या हैं, तो उसको हम आजकल बेहतर कर रहे हैं। तो प्लीज़ मेक श्योर करना है आपने कि क्या आपकी, अ, बाकायदा हमारे पास नाम आपका पहुंचा हुआ है और आप एक रजिस्टर्ड, अ, नाम के साथ हमारे साथ इन हैं। जो रजिस्टर्ड नहीं है, ये चर्च खुदा का है, यू आर ऑल वेलकम, जहां भी आप हैं you can come and join the church. लेकिन चूंकि रिस्पॉन्सिबिलिटीज है हम पर अपनी कलीसिया की, तो हम अपनी भेड़ों को नाम बनाम भी जानना चाहते हैं ताकि हम उन तक रीच कर सकें, <clears throat> उनकी खबरगिरी कर सकें। ओके, तो हमें ज़रूर बताएं अगर आप तक हमारी टीम नहीं पहुंच पा रही, एक महीने से भी ज़्यादा हो गया और आपको विजिट नहीं हुआ, आपकी केयर नहीं हुई, ज़रूर बताएं। मैं इधर ही होता हूं, ऑफिस में होता हूं, मॉर्निंग में भी सारा हफ्ता इधर होते हैं। You can tell us by telephone call, pastoral team, ताकि हम चाह रहे हैं, पास-, पास्टर सालिक साहब का भी हार्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा, अ, अ, हमें पता चलना चाहिए कि क्या हम केयर उतनी दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे। तो ज़रूर आपने हमें गाइड करना है, कंफर्म करना है कि हमने प्लान्स किया हुआ है कि हम अपनी भेड़ को, अपनी मेंबर को कम से कम महीने में दो दफ़ा विजिट करेंगे। ये हमारी पॉलिसी का हिस्सा है, आपको हमारी पॉलिसी भी समझ होनी चाहिए। तो फिर आप बताएंगे तो हम कर पाएंगे कि आपको विजिट हो भी रहा है या नहीं हो रहा है।
तो कहीं भेड़ ही ना ना अपना मुरझा जाए, तो ज़रूर आपने इस बात को हमें इन्फॉर्म करना है और अपनी मेंबर को, अपनी मेंबरशिप कार्ड को या जब फॉर्म मिलेंगे उसको श्योर करना है। और मैं इनकरेज करूंगा आपको कि अगर आप बाकायदा हमारा ख़ानदान हैं, क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा हैं, ज़रूर आप उस डेटा के अंदर शामिल हों ताकि हमें पता चल सके कि एक्चुअल हमारी ख़ानदान कितने हैं। खुदावंद आपको बहुत ब्लेस करे और वार्म वेलकम आप सबको Christian Fellowship of Pakistan House of Prayer में। ज़ोरदार क्लैपिंग मैं चाहूँगा अपने लिए लगाएं कि आपकी वजह से ही चर्च है। You people are the special people for the church. Okay, आज होली कम्युनियन भी है। मैं चाहूँगा कि मैं जो खुदा ने मेरे दिल में कलाम रखा, मैं बड़ी देर से दुआ में था, <clears throat> खुदा से कलाम मांगता रहा। बड़ा यूनिक कलाम है और बड़ा ही कमाल की टीचिंग है। मैंने पर्सनली तौर पर इससे बड़ी बरकत पाई जब खुदा के रूह ने मुझे कहा कि इस पे तैयारी शुरू कर, एंड I believe कि हम सब इससे बहुत बरकत पाएंगे। और कंसंट्रेट करना है, ठीक है। ये जब मैं कलाम मुकद्दस को आपके साथ शेयर करूं, बाइबल आपने खोलनी है, ऐप्स खोलनी है, मोबाइल के ऊपर अगर बाइबल है तो खोलनी है, तवज्जो मेरी तरफ रखनी है, वरना इमेजिनेशन आ जाएंगे, ख्यालात आ जाएंगे और इबलीस ज़हन किसी और तरफ ले जाएगा। और आप बैठे गिरजे में होंगे लेकिन ज़हनी तौर पर कहीं ना कहीं और होंगे। ज़हन बीच में रखना है ताकि कलाम जितनी भी देर हम सीखेंगे हम बरकत पाएंगे। <clears throat> ओके, हमने हम्दो सना में भी ये गाया है कि तेरे कलाम रूहुल कुदस के वसीले से मेरी ज़िंदगियों का हिस्सा बने। ओके, जल्दी से हम निकालेंगे <clears throat> लूका की अंजील। ये वाहिद मुसन्नफ है जो यहूदी नहीं है। ये बाइबल की खूबसूरती देखें, ये जेंटाइल या गैर अकवाम का कन्वर्ट क्रिश्चियन है। ये यूनानी से मसीही मसीहत हुआ था। ये डॉक्टर था, बड़ा जबरदस्त किस्म का doctor by profession, just like FCPS professor, बड़ा पढ़ा लिखा बंदा, बड़ा इंटेलिजेंट। और पौलुस रसूल की मीटिंगों में ये गया, और जब पौलुस रसूल की मीटिंग में बैठ के कलाम सुन रहा था तो इसकी जिंदगी खुदा ने बदल दी। हालेलुया।
ये पौलुस का डिसाइपल है, इसका नाम है लूक द एवेंजलिस्ट, इसका नाम लूका मुबशर है। ये रसूल नहीं था, ये बारह रसूलों में शामिल नहीं था, ये बाद में आया था। तो बाज़ दफा हमें मुसन्नफ की इंट्रोडक्शन का पता होना चाहिए। क्या खूबसूरत गुफ्तगू है कि एक डॉक्टर इंजील लिख रहा है और वो भी यूनानी, यहूदी भी नहीं, और क्या कमाल का लिख रहा है। लूका की इंजील उसका सोलह बाब और उसकी पहली तेरह आयात, एक्सीलेंट टीचिंग है। इसका उन्वान है discipleship एज stewardship, शागिर्दियत मुख्तारी की रूह से, जिम्मेदारी के अंदर शागिर्दियत का काम, रिस्पॉन्सिबिलिटी में आप बतौर शागिर्द खुदा का कैसे काम करेंगे। ओके, यीशु ने कहा था जाओ और जाकर शागिर्द बनाओ। ये हमें चैलेंज दिया हुआ है पास्टर सालिक साहब ने कि ਮੈਂ ਗਿਰਜੇ ਚ ਮੈਂਬਰ ਨਹੀਂ, ਇਨ੍ਹੇਂ ਮੈਨੂੰ ਗਿਰਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹਨਾ और मैं चाहता हूं कि सारी कलीसिया यीशु मसीह की जबरदस्त शागिर्द बन जाए। हालेलुया। हम उनकी, उनकी विजन के साथ काम कर रहे हैं। उस अपने हमारा जो कैप्टन है, हमारा जो हेड है, पास्टर सालिक साहब, उसी के लिए मैं भी हूं, हमारी सारी टीम उसमें रोया में शामिल है। तो इसलिए टाइटल सुनना है कि जिम्मेदारी जो भी हमारे पास है उसके अंदर जो हमने काम करना है बतौर कैसे करना है, शागिर्द। किसके? यीशु के, शागिर्द यीशु के। <laughs> क्योंकि ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਤੇ ਬੜੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਕੋਈ ਪੁੱਠਾ ਹੀ ਨਾ ਨਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਬਣ ਜਾਏ, काम ही खराब हो जाए। तो यीशु हमारा आइडियल है। चर्च के अंदर हम शागिर्द किसके बनते हैं? यीशु के। हम बनाते हैं, आपको यूज इस्तेमाल करता है खुदा इस टीम को ताकि हम बनाएं। तो हम किस तरह अपनी जिम्मेदारी में एक शागिर्द बन सकते हैं, और जिम्मेदारी भी कौन सी है जो अब डिस्कस होने लगी है? रुपए पैसे की जिम्मेदारी, फाइनेंशियल मैनेजमेंट।
And I will tell you, मैं आपको इस पे हम कमेंट करेंगे। ये जो गुफ्तगू लूका रिकॉर्ड कर रहा है सोलहवें बाब में, अगर आप पंद्रहवां बाब पढ़ें घर जाके, तो पंद्रहवें बाब में भी यीशु मसीह रुपए पैसे पे बात करता है। मुसरफ बेटी की कहानी पे बात शुरू हो जाती है पीछे, पिछ-, पिछले चैप्टर में, किस तरह वो रुपया पैसा जाया कर दिया उसने, बाप का पैसा ले गया, निकल गया, वगैरह वगैरह। आप ऑलमोस्ट वो स्टोरी जानते हैं, लेकिन वो भी कहानी है। ये यीशु का सिखाने का एक अंदाज था, उसकी टेक्निक थी कि वो मस-, मिसालों से, एग्जाम्पल से सिखाता था और अपने असल मजमून पर लोगों को ले आता था। उसी तमसील में खोए हुए सिक्के की तमसील है जो माली या फाइनेंसर्स के साथ उसका ताल्लुक है। सो इसका मतलब है ये चैप्टर्स चौदहवां, पंद्रहवां, सोलहवां रुपए पैसे के ऊपर है, किस तरीके से इसका इस्तेमाल करना चाहिए। क्यों गरीब हैं हम, क्यों मुल्क कर्जाई हैं, क्यों माली तौर पर लोग पिसे हुए हैं, खानदानों में गुर्बत है। बाज दफा तो ये मसाइल कलीसियाओं तक फैल जाते हैं। हैकल की बर्बादी के पीछे रुपए पैसे में खुर्द बुर्द सबसे बड़ा रीजन था। जिसको भी जिम्मेदारी मिलती बर्बाद कर देता। ये यीशु जानता था। अब शागिर्द खड़े हैं, लेक्चर चल रहे हैं, क्लास हो रही है और यीशु मसीह गुफ्तगू करने लगा है, जो मैं पहली आयत से पढ़ने लगा हूं। तो अगर बाइबल आपके साथ है तो तिलावत में शामिल रहें। लिखा है फिर, इसका मतलब है पिछली बात को भी याद करना है जो पिछली हुई हुई है। फिर उसने शागिर्दों से भी कहा, क्या कहा? किसी दौलतमंद का एक मुख्तार था। देख रहे हैं टीचिंग स्टाइल। एक शख्स था जो बेसिकली खुदा, यीशु खुद अपने आप को कह रहा है, बहुत दौलतमंद था, बड़ी, बड़ा पैसा था उसके पास, बड़ी जायदाद थी, सब कुछ बहुत रिच था। लेकिन उसने कहा कि चूंकि मैंने जाना है, मुझे कोई और काम है, एक मैनेजर रखा कि मेरे बाद तो मेरी प्रॉपर्टी और रुपया पैसा और सारी चीजों की तुमने बड़ी ध्यान से तुमने इसकी केयर करनी है।
मुझे तुझ पे ट्रस्ट है, मुझे तुझ पे भरोसा है। लफ्ज बोला है मुख्तार, ओवरसियर अंग्रेजी में कहते हैं। यूनानी जबान में इसका पता मतलब क्या है? हर वो शख्स जिसको रुपए पैसे की जिम्मेदारी दी जाए। फॉर एग्जाम्पल, घर में अगर अब्बा जी रुपए पैसे को हैंडल कर रहा है, खर्चने खर्चाने में, खर्चे खुर्चे में, तो घर का मुख्तार कौन हो गया? अब्बा जी। और अगर अम्मी निजाम चला रही है तो घर की मुख्तार कौन बन गई? अम्मी जी। गिरजे के अंदर अगर ये पैसा मिल रहा है अकाउंट वाले को, तो मुख्तारी किसके पास पहुंची? अकाउंट वाले के पास। अगर वो चली गई, पैसा बैंक में चला गया, तो मुख्तारी किसके पास पहुंची हुई है? बैंक के पास, क्योंकि पैसा उसके पास है, उन्होंने देना है। जिस जिसके पास पैसा है, आप हमें हदिये देते हैं, हमारे पास आ जाते हैं, हमारे कंट्रोल में आ गए, हम क्या बन गए? मुख्तार। खुदा का पैसा हमारे पास आ गया। हर जगह, हर ट्रांजैक्शन में, इसी तरह मुल्कों के अंदर, इसी तरह घरों के अंदर मुख्तार बनते हैं जो फाइनेंसेस को हैंडल करते हैं। कहते हैं कि किसी दौलतमंद का एक मुख्तार था। ये स्टोरी सुन रहे हैं, यानी इंतजामिया का बंदा था, उसकी लोगों ने उससे शिकायत कर दी, कंप्लेन हो गई, मैनेजर दी कंप्लेन हो गई, ये तेरा माल उड़ाता है, ए बंदा सही नहीं जे, तेरा माल उड़ाता है, रुपए पैसे में खुर्द बुर्द करता है, ये सही फिगर्स नहीं दे रहा, ये ए, ए, ए खुदावंद तेरे पैसे को नाजायज फायदा उठा रहा है, ये अपनी सीट और अपनी पोजीशन का फायदा उठा रहा है, ये हमें गरीब कर रहा है, क्योंकि हमारे लिए तूने जो छोड़ा उसको तो ये खुद खा रहा है। ये पैसे, ये तनख्वाह तेरे बच्चों के लिए थी, तेरी बीवी के लिए, तेरे घराने के लिए, लेकिन तू तो खुद खा गया, तेरे, तेरे घर में तो कुछ भी नहीं।
मुल्कों की क्यादत खुदा रुपए पैसे की देता, मुल्क बर्बाद हो जाते हैं जब लीडर खुद खा जाते हैं। इसी तरह गिरजे बर्बाद हो जाती हैं। इसी तरह हैकल एंड पे पहुँची हुई थी बर्बादी के, <laughs> क्योंकि वो दह यकियाँ तक खा जाते थे। मलाकी की किताब काहिनों के लिए लिखी गई है। काहिनों को लिखा है खुदा ने कि तुम चोर और ठग हो, सारी दह यकी खा जाते हो। सुने, उससे शिकायत की कि ये तेरा माल उड़ाता है। बस उसने उसको बुलाकर कहा, लो जी कॉल हो गई, बुला लिया, जो मैं तेरे हक में सुनता हूँ अपनी मुख्तारी का क्या दे, हिसाब दे। ये लफ्ज जरा नोट करें, जिस जिसके पास भी पैसा है ਉਹਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ ਪਏਗਾ? ਹਿਸਾਬ। ਇਹ ਇਹ ਗੱਲ ਯਿਸੂ ਆਪਣੀ ਕਰਨ ਡਿਆ ਆ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਡਿਆ ਕਿ ਦੌਲਤਮੰਦ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੌਲਤਮੰਦ ਕਿਹੜਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। आसमान और जमीन मेरी है और सारी कायनात मेरी है। खुदा से ज्यादा दौलतमंद कौन है? और जो कुछ भी हम सेलिब्रेट करते हैं, खाते हैं, पीते हैं, कौन देता है? खुदा। ਜੇ ਕਹਿਤ ਪੈ ਜੇ ਤੇ ਲੱਭੇ ਹੀ ਕੁਝ ਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨੇ ਤਬਾਹੀ ਫੇਰੀ ਸੀ ਨਾ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਫੇਰਨ ਡਿਆ। ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨਾ ਕੰਪਨੀਆਂ, ਰਾਸ਼ਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਭਦਾ। किसका सब कुछ? खुदा का। ਯਿਸੂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣ ਡਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਸਮਝਾਉਣ ਜ਼ਰਾ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਡਿਆ। गौर से सुने, लिखा है अपनी मुख्तारी का क्या दे? हिसाब दे, क्योंकि आगे तू मुख्तार नहीं रह सकता, वो डिसमिस होने वाला है, इसका रिकॉर्ड खराब है, जिस जिसका भी खराब है खुदा उसका हिसाब कर देगा, खुदा उसको जहन्नम में डालेगा। जो कुछ भी तूने जिम्मेदारी उठाई है खुदा उससे तेरा हिसाब लेगा। You are going to be fired from the presence of God. खुदा तेरा नाम किताब हयात से काट देगा, क्योंकि तू धोखेबाज मुख्तार था, धोखेबाज ट्रेजरर था, तू खजांची था और तू पैसे खा गया। तेरे पास कोई रिकॉर्ड नहीं, कोई तेरे पास डेटा नहीं, तेरे पास कुछ भी नहीं, तेरे पास कोई हिसाब किताब ठीक नहीं।
मुझे हिसाब दे। आगे मुख्तार की सुने। उस मुख्तार ने अपने जी में कहा, मैं क्या करूं, क्या मेरा मालिक मुझसे मुख्तारी छीने लेता है? टेंशन हो गई हूं, टेंशन हो जाती है ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਫੜਿਆ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਹੋ ਗਈ, बहुत ज्यादा हो गई है, यहां तक हो गई है कि श्योर शॉट मुझे निकाल देना है। अब अगली गुफ्तगू इससे भी दिलचस्प है। कहता है मट्टी तो मुझसे खोदी नहीं जाती क्योंकि मैं मैनेजर पोस्ट का बंदा है, कोई तीन चार ਲੱਖ, ਦਸ ਲੱਖ, ਵੀਹ ਲੱਖ ਜਾਂ ਕਰੋੜ ਤਨਖਾਹ ਹੈ ਯਾਰ, ਜੇ ਮੈਂ ਇਸ ਪੋਸਟ ਤੋਂ ਲਹਿ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜੀਆਂਗਾ ਕਿੰਜ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਤੇ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਮਿੱਟੀ ਖੋਦਾਂ, भीख मांगने से मुझे शर्म आती है। <laughs> ਵੇਖਿਆ? ਪਰ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਸ਼ਰਮ, ਉਹ ਤੇ ਮੰਗੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਭਾਈ। ਉਹ, ਉਹ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰੀ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਤੇ ਦੇ, ਤਰਲੇ ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਨੇ। बर्बाद होए मुख्तार। मैं समझ गया, आगे देखे, मैं समझ गया कि क्या करूं, ये मुख्तारी दी चलाकी है, ताकि जब मुख्तारी से मौकूफ हो जाऊं तो लोग मुझे अपने घरों में जगह दें। ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਡੀਲ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਡੀਲ ਕਰਨਾ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਬਾਅਦ ਚ ਲਿਖ ਦਾਂਗਾ, ਪਰ ਕੋਈ ਦੋ ਕੁ ਮਹੀਨੇ ਸਬਰ ਤੇ ਕਰ ਜਾ ਯਾਰ, ਡੀਲ, ਡੀਲ ਕਰ ਲਓ। ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਜੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਹੱਲਿਆਂ 'ਚ, ਹਰ ਥਾਂ ਤੇ ਕੀ ਕਰ ਲਓ, ਡੀਲ ਕਰ ਲਓ। ਅਕਾਊਂਟ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਆਉਣ ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਓਏ ਇਹਦੇ 'ਚ ਬੜੀ ਖਰਾਬੀ ਹੈ, ਡੀਲ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਰੱਜੋ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਰਜਾਓ। ਓਏ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰੌਲਾ ਹੈ, ਡੀਲ ਕਰ ਲਓ ਯਾਰ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਇਹ ਯਿਸੂ ਸਿਖਾਉਣ ਡਿਆ ਅੱਜ, ਡੀਲ ਕਰ ਲਓ। बस उसने अपने मालिक के एक एक कर्जदार को बुलाकर पहले से पूछा, तुझ पर मेरे मालिक का क्या आता है? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਜੀ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿੰਨਾ ਲੋਨ ਲਿਆ? 100 ਮਣ ਘਿਓ, 100 ਮਣ ਤੇਲ। ਉਦੋਂ ਕਰੰਸੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਯਿਸੂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਇੰਨੀ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਕਰੰਸੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪੰਜ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਨੋਟ ਨਹੀਂ ਸਨ ਉਦੋਂ। ਇਹ ਸ਼ੈਵਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਬੜਾ, ਚੱਲ 10 ਥੈਲੇ ਕਣਕ ਦੇ ਲੈ ਜਾ ਚੁੱਕ ਕੇ।
ਅੱਛਾ, ਉਹ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕਣਕ ਲਈ ਸੀ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ 100 ਮਣ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੇਰੀ ਸੀਟ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਤਰਨ ਵਾਲਾ, ਗੱਲ ਸੁਣ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਫੇਵਰ ਲੱਗਾ ਦੇਣ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਫਿਰ ਸਰ ਜੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਆ ਮੈਂ ਲੱਗਾ ਹੀ ਥੱਲੇ 80 ਲਿਖ ਦਿਆਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵੀਹ, ਵੀਹ ਥੈਲੇ ਬਚ ਜਾਣਗੇ, ਤੁਸੀਂ 100 ਲਿਖਿਆ। ਆਂਦਾ ਮੈਂ 80 ਲਿਖ ਦੇਣਾ, ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ? ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਨੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਲਿਖਣ ਲੱਗਾ। ਆਂਦਾ 80 ਲਿਖ ਦਿਆਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਲਿਖੋ ਸਰ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ 20% ਤੈਨੂੰ ਬਚਣਾ, ਉਹਦਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਅੱਧਾ ਅੱਧਾ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਡਨ, 80 ਲਿਖੋ ਜੀ। 80 ਲਿਖ ਦਿੱਤੇ। और मालिक ने, अच्छा आगे लिखा, और उसने उससे कहा अपनी दस्तावेज ले। क्यों जी दस्तावेज समझते जी? पर्ची कड्डो, पक्का काम करना चाहिए ताकि करप्शन फड़ी भी ना जाए। जल्द बैठ, 50 लिख दे, 100 ਮਣ ਲਿਆ ਨਾ, 50 ਲਿਖ ਦੇ, 50 ਛੱਡੇ। ਛੱਡੇ ਕਿਉਂ ਨੇ? ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੈਂ ਉਤਰਾਂ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕੇਅਰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਤੁਸਾਂ। <laughs> क्या डीलिंग हो रही। आगे सुने, और मालिक ने, अच्छा पचास, फिर दूसरे से कहा तुझ पर क्या आता है? उसने कहा जी 100 मन गेहूँ, 100 मन तेल, दूसरा 100 मन गंदम। उसने उसे कहा अपनी दस्तावेज लेकर उस पर 80 लिख दे। ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਖੁਦਾਇਆ ਤੇਰੀ ਰੂਹ ਤੋਂ ਮੈਂ ਨੱਸ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ? ਅਸੀਂ ਜ਼ਬੂਰ ਬੜੇ ਗਾਉਂਦੇ ਆ ਪਰ ਪਰਚੀਆਂ ਗਲਤ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਡੇਟੇ ਗਲਤ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਆ और मुल्क के मुल्क बर्बाद हो जाते, ਖਾਨਦਾਨ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਆਏ ਨਾ ਤਾਂ ਲੜਾਈ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਤੂੰ ਹੁੰਨੀ ਕੌਣ ਆ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲੀ, ਕਿੱਥੇ ਖਰਚਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਖਰਚਾ, ਮੈਂ ਕਮਾਉਣਾ। ਉਹ ਤੂੰ ਕਮਾਉਣਾ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਕਮਾਉਣਾ ਕਿ ਮੁਖਤਾਰ ਇੰਜ ਦਾ ਬਣਿਆ ਕਿ ਸਾਰਾ ਉਜਾੜ ਦੇ? ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਖੁਦਾ ਨੇ ਕਾਬਿਲ ਬਣਾਇਆ, ਤੇਰੇ ਤੇ ਟਰਸਟ ਕੀਤਾ। आगे देखे क्या लिखा, उसने उससे कहा अपनी दस्तावेज लेकर 80 लिख दे। और मालिक ने बेईमान मुख्तार की तारीफ की। ਯਿਸੂ ਨੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਉਹਦੀ ਕਿ ਕਿਆ ਮਹਾਰਤ ਨਾਲ ਦੋ ਨੰਬਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਿਆ ਮਹਾਰਤ ਨਾਲ ਪਰਚੀਆਂ ਬਦਲੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਆ ਮਹਾਰਤ ਨਾਲ ਤੂੰ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਮਿੱਟੀ ਪਾਈ ਹੈ। ਵੰਡਰਫੁਲ, ਥਿੰਕ ਅਬਾਊਟ ਇਟ। ਇਹ ਕਲਾਮ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦਾ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਲਿਆ ਨਾ, ਸਾਡੀ ਗੁਰਬਤ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਣੀ।
आप घर घर में भी खुशहाल हो जाएंगे, अदारे भी खुशहाल हो जाएंगे, मुल्क भी खुशहाल हो जाएंगे, अगर रूह से मामूर लोग और दयानतदार मुख्तार हर जगह पहुंच जाएं। हालेलुया। गुर्बत नहीं नजर आएगी। ये गुर्बत तब नजर आती है जब हम दो नंबर होते हैं। लेकिन उसने तारीफ की, उसने होशियारी की थी, क्योंकि इस जहान के फर्जंद अपने हम जिनसों के साथ मामलात में नूर के फर्जंदों से ज्यादा होशियार हैं। ਨਜਾਤ ਯਾਫਤਾ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਤੇ ਡਰਦੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਭਾਈ ਜੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਛੱਡ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਖੁਦਾ ਦੇ ਥੋੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੰਜ ਤੇ ਭੁੱਖਾ ਹੀ ਬੈਠਾ ਰਹੇਗਾ। ये वाली कैटेगरी खुदा की कैटेगरी के लोगों से ज्यादा इंटेलिजेंट है। ਇਸ ਲਈ ਤੇ ਬੜਾ ਬੰਦਾ ਵੇਂਹਦੇ ਦਾ ਵੇਂਹਦਾ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਯਾਰ। ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ, ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੋਂ ਜਨਾਬ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਗਿਆ ਉਹ ਪਰਾਡੋ, ਪਰਾਡੋ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਗਿਆ ਜੋ ਸਫਾਰੀ, ਇਹ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਜੱਟ ਖਰੀਦ ਲਵੇ। ਉਹ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮੈਂ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਤੇ ਇਹ ਐਡੀ ਦਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਣ ਬੈਠਾ ਰਹਿ ਸਾਈਕਲ ਤੇ। दौलत बुरी चीज नहीं है, लेकिन बाइबल में मैं आपको बताता हूं इसका भी मेथडोलॉजीज। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਕਰਕੇ ਅਮੀਰ ਹੋਣਾ ਲਾਨਤ ਹੈ, ये बरकत नहीं लानत है। किसी के पैसे आपको मिले, आपको पैसे मिले आपकी फैमिली के लिए, आपके बच्चों की एजुकेशन के लिए, आपकी घर की ग्रोसरी के लिए, आपकी बीवी और आपकी केयर के लिए, और आपने उजाड़ दिए। वो सफर कर रहे, आपको मुख्तार बनाया गया चर्च के लिए और आपने उजाड़ दिया। निजात याफ्ता शख्सों से ये ज्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, क्योंकि ਪੁੱਠਾ ਦਿਮਾਗ ਅਕਲਮੰਦ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇਜ਼ ਚੱਲਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਕਰਨੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਹਰ ਹੱਲ ਕੱਢ ਲੈਣਾ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜੁਗਾੜ ਲਾ ਲੈਣਾ ਉਹਨੇ, ਔਰ ਵੇਖਣ ਚ ਉਹਨੇ ਇੰਜ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰੂਹਾਨੀ ਸ਼ਖਸ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, इससे ज्यादा खुदा का बंदा ही कोई नहीं। ਤੇ ਜਦੋਂ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਤੇ ਹੱਥ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਚਰਚ ਦਾ ਆਡਿਟ ਕਰਵਾਇਆ। ऐसे बैठे बैठे हमने फैसला किया कि हम अपने चर्च का ऑडिट कराएंगे। ऑडिट सारे ने अप्रूवल दे दी थी, मैं भी मेंबर था उसमें बोर्ड में। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਚਰਚ ਦਾ ਇੱਕ ਆਡੀਟਰ ਪੁਆਇੰਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਨਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਨਾ ਸਾਡੇ ਗਿਰਜੇ ਦਾ। ਉਹ ਗਿਆ ਮਿਲਣ ਸਾਡੇ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਨੂੰ, ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ।
ਅਗਲੀ ਰਿਪੋਰਟ ਅਸੀਂ ਲਈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜੀ ਕੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਈ? ਆਂਦੇ ਜੀ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀ ਲਵਾਂ, ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮਰਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਬੁਖਾਰ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਤੇ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਲੱਖ ਦਾ ਫਰਾਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਪਤਾ ਕੀ ਆਂਦੇ, ਮੈਸੇਜ ਉਹਨੇ ਕੀ ਘਲਾਇਆ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਮਾਫ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੋ ਕਹਿਣ ਜਿਹੜਾ ਪੈਣਾ ਪੈਸਾ, ਇਹ ਪੈਸਾ ਵੀ ਛੱਡੋ ਤੇ ਮਾਫ ਵੀ ਕਰੋ। ਨਹੀਂ, ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਰੂਹਾਨੀ ਆਇਤਾਂ ਦੇ ਕੇ, ਆਇਤਾਂ ਵੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਾਫ ਵੀ ਕਰ ਦੋ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਿਸਾਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਲੱਭ ਲਓ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਲੱਭਣ ਡੇ ਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ। आगे देखिए, जो थोड़े में लिखा है दौलत इस, अ-, अपने लिए दोस्त पैदा करो, और मैं तुमसे कहता हूं नारास्ती की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो। अब, अब यीशु शागिर्दों की तरफ बात करता है, वो कहता है ਵੇਖੋ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਡੇ ਨੇ, ਕਿੰਨੀ ਅਕਲ ਨਾਲ ਕਰਨ ਡੇ ਨੇ, ਕਿੰਨੀ ਸਮਝ ਨਾਲ ਕਰਨ ਡੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨਾ ਕਿ ਯਾਰ ਪੁੱਠਾ ਕੰਮ ਐਡੀ ਤੂੰ ਮਹਾਰਤ ਨਾਲ ਨੁਕਤਾ ਕੱਢਿਆ। लेकिन मैं तुमसे कहता हूं, ਹੁਣ ਯਿਸੂ ਕਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ? ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਨਾਲ। मैं तुमसे कहता हूं कि नारास्ती की दौलत से अपने लिए दोस्त पैदा करो, ताकि जब वो जाती रहे तो ये तुमको हमेशा के मस्कनों में जगह दें। हालेलुया। यानी तुम वंडरफुल, मैं समझाता हूं इसकी भी थियोलॉजी, सुने जल्दी से। लिखा है अब यीशु शागिर्दों को कहता है, लेकिन मैं तुमको कहता हूं कि ये जो दौलत है ना, ये जो रुपया पैसा है, चाहे वो जो भी आपके पास है, इससे ऐसे दोस्त पैदा कर, ऐसे काम पैदा कर कि उससे तेरा नाम आसमान से काटा ना जाए, बल्कि जब तू अपनी फाइनेंसेस को अक्लमंदी के साथ, समझदारी के साथ, खुदा के जलाल के लिए, निजात के काम के लिए यूज करके जिस दिन तू जमीन पर मरेगा तुझे आसमान में एक जबरदस्त जगह दी जाएगी। हालेलुया। तुझे हमेशा के मस्कनों में जगह मिलेगी। ओ पतरस, जब तू गिरजे का हेड बनेगा तो तू मेरे रुपए पैसे का बड़ी दयानतदारी से इस्तेमाल करना। इस पैसे से ऐसे दोस्त बनाना जो कलीसिया की शक्ल में जमीन पर बढ़ती चली जाए, और जब भी तू आसमान पे आएगा तुझे एक बहुत अच्छी जगह मिलेगी। हालेलुया।
ਉੱਚੇ ਮਹੱਲ ਮਨਾਰੇ ਤੇਰੇ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਹੀ ਜਾਂਦੇ। ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਨਹੀਂ ਮੱਲ ਲੈਣੇ, ਮੈਂ ਹੀ ਮੱਲਣੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਇੱਥੇ। ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਰਹਿਣਾ ਜੀ? फानी चीजें हैं मेरे अजीजों। आगे देखे क्या लिखा है, जो थोड़े में दयानतदार है वो बहुत में भी दयानतदार है। जो थोड़े में दयानतदार है वो बहुत में भी दयानतदार है, और जो थोड़े में बद दयानत है वो बहुत में भी बद दयानत है। ਚੋਰੀ ਚੋਰੀ ਏ, ਭਾਵੇਂ 10 ਰੁਪਈਏ ਦੀ ਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਰੁਪਈਏ ਦੀ ਏ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਏ ਦੀ ਏ, गुनाह गुनाह है। कभी अपने ज़हन को यह तसल्ली ना दें कि ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾਵੰਦ, ਮੈਂ ਵੀ ਤੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਨੋਟ ਹੀ ਖਿੱਚਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਖਿੱਚ ਲਿਆ। ਇੰਨੀ ਕਿਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਅਮੀਰ ਹੋ ਜਾਓ ਤੇ ਗਿਰਜਾ ਗਰੀਬ ਹੋ ਜੇ। ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਚਰਚ ਨੇ ਬਣਾਉਣੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਭੇਡਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਵੇਂਹਦਾ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ, ਹੈ ਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਪੈਸਾ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਚੱਲਾ। ये इसराइल में होता था। ਇਹ ਯਹੂਦੀਆਂ ਨੂੰ ਟੀਚਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਕਲ ਵੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਣ ਡਿਆ। ਐਵੇਂ ਥੋੜਾ ਯੀਸੂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਚੁੱਕ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਫੱਟੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬੱਕਰਾ 5000 ਦਾ ਆ ਤੇ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ 50000 ਦਾ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਕਾਹਿਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 30000 ਮੇਰਾ ਬਾਕੀ ਤੇਰਾ। ਉਹ ਆਂਦਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅੰਦਰ ਕਮਿਸ਼ਨ ਚੱਲਣ ਡਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਾਰਾ ਕਮਿਸ਼ਨ ਚੱਲਣ ਡਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਭੇਡਾਂ ਹੀ ਤਦ ਖਿਲਾਰਨ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਚੁੱਕੋ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲੋ। ਉਹ ਕਮਿਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਬਿਠਾਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ। ਕਬੂਤਰਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਕਮਿਸ਼ਨ ਸੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਜੀ ਮੇਰਾ ਕਬੂਤਰ 500 ਦਾ ਹੈ। ਮ- ਉਹਨੇ ਬਾਹਰ ਸਰਦਾਰ ਕਾਹਿਨ ਨੇ ਕਢਾ ਕੇ ਭੇਜਣਾ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਤੂੰ 10000 ਦਾ ਵੇਚ ਦੇ, ਪਬਲਿਕ ਤੇ ਇੰਨੀ ਆਈ ਹੈ ਸਾਡੀ ਹੈਕਲ 'ਚ। ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਵੇਚ ਦਿਆਂ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੇਚ ਦੋ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੇਚਣਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ 600 ਤੂੰ ਰੱਖਣਾ, ਬਾਕੀ ਅੰਦਰ ਘਲਾਉਣਾ ਹੈ। ਇੰਜ ਕਰਨ ਦੇ ਸੀ ਜੀ ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਯੀਸੂ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੇ ਸਫਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵੀ ਨਿਕਲੋ ਇੱਥੋਂ। उल्टा दिए उसने। क्या कहा उसने? मेरे बाप का घर दुआ का घर कहलाएगा। ये तजारत सेंटर नहीं है, ये बिजनेस सेंटर नहीं है, ये मालियात व इकोनॉमिक्स सेंटर नहीं है, ये बदी ते बदकारियां दा अड्डा नहीं है। ये खुदा मेरे बाप का घर है जो पाक है, जिसके अंदर कोई बुराई नहीं। थिंक अबाउट इट। डरे खुदा से। लिखा है कि तुझे हिसाब देना पड़ेगा। मत खौफ का समझ के मैं कुछ नहीं जानता। जो थोड़े में भी बददयानत, थोड़े में भी दयानतदार है वो बहुत में भी दयानतदार है, और जो थोड़े में बददयानत है वो बहुत में भी बददयानत है। बस जब तुम नारास्त दौलत में दयानतदार नहीं ठहरे, हकीकी दौलत तुम्हें कौन देगा? ਤੈਨੂੰ ਕੌਣ ਅਸਮਾਨ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਦੇਗਾ? ਬੜੇ ਗੀਤ ਗਾਉਣਾ ਹੈ, ਯੇਸੂ ਦੇ ਜਲਾਲ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਟਕੇ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਜਲਾਲ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣਾ। ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਸ਼ੈਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕੌਣ ਦੇਗਾ? जो तेरा टेस्ट ਹੋਇਆ है दुनिया 'ਚ, जब तू उधर नाकाम रहा है तो अबदी विरासत का मालिक तुझे कौन बनाएगा? इस रसूल, ए रसूल ਸੁਣਨ ਡਏ ਜੇ लेक्चर, <laughs> गौर से सुने, ये सब पर एप्लीकेशन हो रहा है, मेरे पे भी हो रहा है, आप पे भी हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे खानदान रुपए पैसे की वजह से उनके बच्चे पढ़ नहीं सके, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। बेटा आप क्यों नहीं पढ़ते? ਅੱਬਾ ਹੀ ਭੱਜ ਪੁੱਜ ਗਿਆ। ਕਿੱਥੇ ਭੱਜ ਗਿਆ? ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਖਾਤੂਨ ਵੱਲ ਭੱਜ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਹਾਂ। ਕਿਉਂ ਗਰੀਬ ਹਾਂ? ਕੰਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਪੜ੍ਹੋ, ਐਜੂਕੇਟ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਓ, ਗਿਰਜੇ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰੋ, ताकि खुदा किसी की नहीं चाहता कि वो गुर्बत की लाइन से नीचे रहे। वो चाहता है कि ऐसे मुख्तार तुम मैं दूं, तुम्हें ऐसा निजाम दूं, तुम्हें ऐसे लीडर दूं, तुम्हें ऐसे हस्बैंड दूं, तुम्हें ऐसे लोग दूं जिनकी माली तौर पर भी पोजीशन अच्छी हो, वो दयानतदार हो, रूह से मामूर हो और खुदा उनको बरकत दे और वो जोरावर मसीही बनकर दुनिया के अंदर खिदमत का काम सर अंजाम दें। मेरे अजीजो, थिंक अबाउट इट। लिखा है अगर तुम बेगाना माल में दयानतदार ना ठहरे, जो तुम्हारा अपना है उसे कौन तुम्हें देगा? कोई दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता। कभी ਰੁਪਏ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਲੋਕੀ ਗਿਰਜੇ ਨਹੀਂ ਜਿਉਂਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਲਕਸ਼ਮੀ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਪੈਸਾ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ। पैसा है तो जिंदगी नहीं है, ये धोखा है। अगर आपने रुपए पैसे को खुदा बनाया हुआ है, मालिक का मतलब है खुदा बनाना, ਮਾਲਕ का मतलब है ਇਹਦੀ ਪ੍ਰਸਤਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਜਿਵੇਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਲਕਸ਼ਮੀ ਦੀ ਪ੍ਰਸਤਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸੰਧੂਰ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਸੰਧੂਰ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਂਦੇ ਲਕਸ਼ਮੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ। ਲਕਸ਼ਮੀ ਕਰੰਸੀ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਜੇ, ਕਰੰਸੀ ਦੀ ਦੇਵੀ ਏ, ਉਹ ਦੇਵੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬਕਾਇਦਾ ਉਹਨੂੰ ਚੜਾਵੇ ਚੜਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਐ ਲਕਸ਼ਮੀ ਮੇਰੀ ਇਨਕਮ ਸੋਰਸਸ ਵਧਾ ਦੇ, ਐ ਲਕਸ਼ਮੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਜਾਵੇ। ਵੇਖਿਆ ਜੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਬਣੇ। बाज दफा रुपया पैसा हमारे, हम उसकी परस्तिश करने लग पड़ते हैं, हम हर काम कर गुजरते हैं उसकी मर्जी पूरा करने के लिए जो रुपया पैसा हमें पीछे से ऑर्डर कर रहा होता है।
कोई दो मालिकों को सर्व नहीं कर सकता। या तो एक से दावत रखेगा और दूसरे से मोहब्बत, या एक से मिला रहेगा और दूसरे को नाचीज जानेगा। यार क्या टीचिंग है। आप हमें एमबीए कर लो। ਮੈਂ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਸਟਰ ਡਿਗਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਐਸੇ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਫਾਈਨੈਂਸਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਿਬਲੀਕਲ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ, ਐਮਬੀਏ ਪੀਐਚਡੀ ਹੁੰਦੀ ਜੇ, ਇੰਨਾ ਪਾਵਰਫੁਲ ਲਿਟਰੇਚਰ है बाइबल के अंदर। आप एमबीए, लोग एमबीए करते हैं ना, और ऑलमोस्ट टेक्निक्स जो एमबीए के अंदर बिजनेस की बताई जाती हैं ऑलमोस्ट बाइबल में मौजूद हैं। सब टेक्निक्स बाइबल के अंदर सेम लिखी जाती हैं जो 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 हमारे बिजनेस को समझते हैं। अगर वो कभी बारीकी से फाइनेंशियल मैनेजमेंट को बाइबल से समझेंगे तो हैरान हो जाएंगे कि दुनिया के अंदर जो टॉप बिजनेसमैन है उनके कितनी टेक्निक्स बिब्लिकल प्रिंसिपल्स पर बनी, जिसमें से मैं आपको बताऊं इसराइल दुनिया की टॉप लिस्ट पर है, क्योंकि इसराइल को खुदा ने बिजनेस की तरफ माइल किया था। खुदा ने कहा कारोबार करो, बिजनेस करो, मैंने तुम्हारे पहाड़ों में भी मदनियात रखी हुई हैं, तुम इसको खोदोगे तुम्हें इसमें सोना मिलेगा, तुम्हें चांदी मिलेगी, तुम्हारे मैं इतने जबरदस्त फ्रूट लगाऊंगा, तुम इंटरनेशनल बेचो और तुम दुनिया की अमीर तरीन कौम बन जाओगे। हालेलुया। आज भी, आज भी इजराइल ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਜੇ, ਇਸਰਾਈਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਵੀ ਬੱਚਾ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਜੇ, 100% ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਐਜੂਕੇਟਡ ਜੇ। ਟੌਪ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਿਊ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਈਕਰੋਸਾਫਟ ਇੰਟਰਨੈਟ ਯਹੂਦੀ ਚਲਾ ਰਹੇ हैं, ਤੁਹਾਡਾ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਮਾਈਕਰੋਸਾਫਟ ਯਹੂਦੀ ਚਲਾ ਰਹੇ हैं, ਬਿਲ ਗੇਟ यहूदी था, और बड़े बड़े नाम हैं। ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਜੇ? ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਜੇ, ਦਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਫਿਰ ਕੁਝ ਕਰੋ, ਪੈਸੇ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ। ਮੁਖਤਾਰ ਕੌਣ ਹੈ ਉੱਤੇ? ਉਹ ਭੱਜ ਗਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਗਰੀਬ ਹੀ ਹੈ ਉੱਤੇ। ਮੁਖਤਾਰ, ਹੁਣ ਮੁਖਤਾਰ ਹੀ ਗਰੀਬ ਆ ਜੇ ਬਹਿ ਕੇ, ਮੈਨੇਜਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੋ ਜੇ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਮੈਨੇਜਰ ਆਪ ਭੁੱਖਾ ਹੀ ਪੁਆਇੰਟ ਹੋ ਜੇ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਛੱਡੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਰੱਜਣ ਦਿਓ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਮੇਰੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਣ ਦਿਓ। <laughs> थिंक अबाउट इट। या तो एक से दावत रखेगा और दूसरे से मोहब्बत, या एक से मिला रहेगा और दूसरे को नाचीज जानेगा। ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਗੱਲ ਦੀ? ਨਾਚੀਜ਼ ਸਮਝਦੇ ਜੇ? ਉਹ ਛੱਡ, ਖੁਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕੋਲ ਬੈਠਾ, ਗਿਰਜਾ ਘਰ ਤੇ ਲਿਆ ਹੁਣ ਉੱਤੇ ਖੁਦਾ ਬੈਠਾ, ਉਹਦਾ ਕਰ ਕੀ ਏ? ਖੁਦਾ ਭੁੱਲ, ਖੁਦਾ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। ਖੁਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਗਿਣ ਰਿਹਾ ਆ, ਨੋਟ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਗਿਣਨ ਡਿਆ ਆ, ਇਹ ਤੇ ਖੁਦਾ ਬੈਠਾ ਵਿੱਚ।
ਇਹ ਮੇਰੀ ਤਨਖਾਹ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਇਹ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਰਕਤ ਹੈ ਇਹਦੇ ਚ। ਕਈ ਕਈ ਦਫਾ ਮੈਂ ਜਬ ਸੈਲਰੀਜ਼ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਨ ਡਿਆ ਪੈਣਾ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇਹ ਜੀ ਨੀਵੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਮਹੀਨਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰਨਾ, ਮਹੀਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਨਾ ਹੈ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਸੋਰਸਸ ਤੂੰ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਵਸਾਇਲ ਤੇਰੇ ਨੇ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਤੇਰਾ ਹਿੱਸਾ ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਬਰਕਤ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ, ਸਾਡੀ ਬਰਕਤ ਦਾ ਸੋਰਸ ਤੂੰ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਭੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦਿੱਤਾ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। खुदावंद तो हमें सिखाना चाहता है कि मेरे अजीजों हम सीखें। ਲੋਕੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, टीचिंग्स लेते हैं। लिखा है तुम खुदा और दौलत दोनों की खिदमत नहीं कर सकते, तुम दोनों की नहीं कर सकते। अगर तुमने दौलत को भी खुदा बनाया हुआ है और खुदा ना भी राजी रहना चाहते जे, तुम नहीं कर सकते। मेरे अजीजों, क्या टीचिंग है इसमें। ਪਿੱਛੇ ਵੀ मैंने ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਸਰਫ ਬੇਟੇ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਈ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਦੌਲਤ ਉਜਾੜ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨੇ ਵੀ। खुदा हमें दयानतदार करना चाहता है। बाइबल में पहला तीमुथियुस छह बाब और उसकी दस आयत में लिखा है, पहला तीमुथियुस छह बाब दस आयत में, क्योंकि जर की दोस्ती हर किस्म की बुराई की जड़ है। ਕਿਹਦੀ ਦੋਸਤੀ? ਜ਼ਰ ਦੀ। ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਝੂਠ ਬੋਲੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਫਰਾਡ ਕਰੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਧੋਖਾ ਦੋਗੇ, ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਤਰ ਕਰ ਦੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੌਮਾਂ ਨੂੰ ਪਸਤ ਕਰ ਦੋਗੇ, ਮਿਨਿਸਟਰੀਆਂ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦੋਗੇ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਕੰਮ ਪੈਸੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਰੁਕਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, खानदान हरकत में नहीं आएंगे, बच्चे की एजुकेशन खत्म हो जाएगी, आपकी मेडिकल फैसिलिटीज खत्म हो जाएंगी, आप किसी अच्छे डॉक्टर से अपना ट्रीटमेंट नहीं करा पाएंगे, आप किसी कंसल्टेंट से नहीं मिल पाएंगे क्योंकि उसकी फीस पच्चीस सौ रुपया है। And you don't have money. ਫਿਰ ਮੁਖਤਾਰ ਕੀ ਕਰੇ? ਉਹਦੀ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ। ये ਬਾਈਬਲ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ औलाद खुदा की तरफ से मिरास है। ਤੇ ਜੇ ਮਿਰਾਸ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੇਜਰ ਫਿਰ ਕੌਣ ਹੋਇਆ? ਅੰਮੀ ਅੱਬਾ। ਅਗਰ ਵਿਰਾਸਤ ਮਿਲੀ ਏ, ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਮਿਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਦੌਲਤ ਮਿਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਔਲਾਦ ਦੌਲਤ ਨਹੀਂ ਜੀ? ਇਹ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦੌਲਤ ਕੀ ਹੈ? ਤੇ ਮੁਖਤਾਰ ਉਤੇ ਕੌਣ ਹੈ? ਮਾਂ ਪਿਓ।
ये तो सोचा करो ਇਨ੍ਹਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ, क्योंकि जर की दोस्ती हर किस्म की बुराई की जड़ है, जिसकी आरजू में बाज ने ईमान से गुमराह होकर। देखें, ए क्रिश्चियन ਸਨ ਜੇ, ਇਹ ਮਸੀਹੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਡਿਆ ਜੇ, ਆਂਦਾ ਕਈਆਂ ਨੇ ਰੁਪਏ ਪੈਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਈਮਾਨ ਤੱਕ ਨੂੰ ਦਾਅ ਤੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਈਮਾਨ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਦੂਜੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਮਸੀਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਯੀਸੂ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਭਾ। ईमान से बरगश्ता हो जाते हैं, ईमान से गुमराह होकर अपने दिलों को तरह तरह के गमों से छलनी कर लिया। मेरे अजीजों, पैसा खुदा नहीं है, लेकिन सोर्सेस, वसाइल, एक ही नाम हमें बख्शा गया है जो सब नामों से आला है, और उसको नाम है खुदावंद यीशु मसीह, खुदा का बेटा। अगरचे वो अमीर था, अगरचे अमीर था, तुम्हारी खातर क्या हो गया? गरीब। क्यों? ताकि उसकी गुर्बत से तुम अमीर हो जाओ। हालेलुया, तुम अमीर हो जाओ, तुम्हारा कैरेक्टर बदले, तुम्हारी जिंदगी, वी सफर अपनी मुख्तारी की वजह से हम सफर करते हैं। वाइस की किताब पांच बाब और दस आयत में लिखा है, जर दोस्त। आपको पता वाइस की किताब हिकमत की किताब है, लिखने वाला सुलेमान है, ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਅਮੀਰ ਤਰੀਨ ਬੰਦਾ, अमीर तरीन। सुलेमान की किताब में लिखा है कोई दुनिया में मेरे से ज्यादा अमीर नहीं हुआ, ना कभी होगा। जितनी दौलत खुदा ने मुझे दी है किसी को ना आज तक मिली और ना किसी को मिलेगी। ਉਹ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਪਤਾ ਕੀ ਲਿਖਦਾ ਜੇ, ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਅਮੀਰ ਤਰੀਨ ਬੰਦਾ ਆਂਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਰ ਦੋਸਤ ਰੁਪਿਆ ਸੇ ਅਸੂਦਾ ਨਾ ਹੋਗਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਵੇਖ ਲਓ, ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਅਮੀਰ ਤਰੀਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੇ, ਤੇ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਰੁਪਈਏ ਨੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਿੱਤੀ, ਤਾਂ ਨਾ ਮੇਰਾ ਜਵਾਬ ਹੋਏਗਾ ਜ਼ਰ ਦੋਸਤ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁਹੱਬਤਾਂ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਏ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਾਨਦਾਨਾਂ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਏ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਫੈਲੋਸ਼ਿਪ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਏ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਏ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਘਰਾਣਿਆਂ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਏ, और जिंदगी एक दूसरे के साथ मोहब्बतों में मिलती है, जिंदगी रुपए पैसे में नहीं मिलती। वो कहता है ओ जर दोस्त रुपए से कभी आसूदा नहीं होगा, और दौलत का चाहने वाला उसके बढ़ने से सेर ना होगा। ये भी बुतलान है। हालेलुया।
ਔਰ ਰਾਮਾ ਗਾਸ਼ੀਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਐਸੀ ਖਤਰਨਾਕ ਸ਼ੈ ਜੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਰੱਜਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸੁਲੇਮਾਨ ਆਂਦਾ, ਜਿੰਨੇ ਹੋਰ ਆਉਣ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੋਰ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਚੰਗਾ, ਤੇ ਆਪਣੀ ਕਮਾਈ ਨਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਕਮਾਈ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀ ਖਾਈ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ। कभी आसूदा नहीं होगा। आसूदा किससे होगा? अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए। यीशु ने कहा था आब हयात के चश्मे मुझसे जारी हैं। हालेलुया। मैं तुझे ऐसा पानी देता, यीशु ने सामरी औरत को कहा, ऐसा देता तू कभी प्यासी ना होती, तेरे अंदर से जारी होता। कहां से? अंदर से। जिस दिन सिकंदर आजम दुनिया का, पूरी दुनिया का कंट्रोल लेने वाला बंदा जब मरा था ना, तो इसने कहा था मेरे हाथ ना मेरे कफन ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਦੁਨੀਆ ਵੇਖੇ ਇਹ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆ ਜਿਹਨੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਫਤਹ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਜਾ ਰਿਹਾ है, इसके पास कुछ नहीं है जो ये लेके जा रहा। ਤੇ ਫਿਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੈਸੇ ਖੁਦਾ ਦੇਣ ਡਿਆ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਵਸਾਇਲ ਸੋਰਸਸ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਦੁਆ ਕਰੋ। ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਤੇ ਕਾਹਿਨਾਂ ਤੇ ਫਰਦ ਜੁਰਮ ਆਇਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਲੂਕਾ 20 ਬਾਬ 46 ਤੇ 47। ਪਤਾ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, फकियों से खबरदार रहना। किन से? फकियों से। ਫਕੀ ਪਤਾ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਜੇ? ਜਿਹੜੇ ਕਲਾਮ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰਦੇ ਨੇ। ये लंबे लंबे जामे पहनकर फिरने का शौक रखते हैं। ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ क्या जबरदस्त काम ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ। बाजारों में सलाम, इबादत खानों में आला दर्जा की कुर्सियां और जियाफतों में सदर नशीनी पसंद करते हैं। बेवाओं के घरों को दबा बैठते हैं। ਬੇਵਾਵਾਂ ਦਾ ਫੰਡ ਖਾਣ ਡਏ ਨੇ। ਇਹ ਹੈਕਲ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਜੀ ਅੰਦਰ ਦੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਫੰਡ ਖਾਣ ਡੇ? ਉਹ ਆਂਦੇ ਯਾਰ ਇਹੋ ਹੀ ਤੇ ਸਮਝ 'ਚ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਨਾ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੈਕਲ ਦਾ ਕੋਈ ਰਿਕਾਰਡ ਵਿਖਾਇਆ, ਨਾ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਰਜਿਸਟਰ ਵੇਖਿਆ, ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪਤਾ। ਇਹ ਤੇ ਭਾਈ ਸਰਦਾਰ ਕਾਹਿਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇੱਚੀ ਬਿੱਚੀ ਦੱਸੀ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜੋ ਵੀ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਜੇ ਨਾ, ਐਕੂਰੇਟ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਜੇ, ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ। <laughs> आपको ਪਤਾ ਯਿਸੂ ਨੇ ਕਹਾ ਥਾ, ਉਹ ਔਰਤ ਜਿਹੜੀ ਫੜੀ ਗਈ ਸੀ, ਇਹਨੂੰ ਉਹ ਪੱਥਰ ਮਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਲੰਮੇ ਝੋਲਿਆਂ ਵਾਲੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਸਨ। ਇਹਨੇ ਪੱਥਰ ਫੜਿਆ ਨਾ, ਪਾਕ ਰੂਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਓਏ ਤੂੰ ਬੇਵਾਂ ਦਾ ਫੰਡ ਖਾ ਗਿਆ ਓਏ। ਉਹ ਤੂੰ ਹੈਂ ਵਾਕਈ? ਹਾਂ ਅੱਛਾ। ਉਹ ਤੇ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਝੋਲਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਪਿਛਾਂਹ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਾਰਿਆ ਰਿਵਰਸ ਗੇਅਰ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰਾ ਹੀ ਸੀਨ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ। ਉਹਨੇ ਪੱਥਰ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ। ਦੂਜੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਤੂੰ ਹਰਾਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੂੰ ਦੋ ਬੀਵੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਵੀ ਗੁਨਾਹ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਯਿਸੂ ਲਿਖਦਾ ਜਾਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ, ਉਹ ਜਨਾਬ ਗੁਨਾਹ ਹੀ ਆ ਲਿਖਿਆ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦੌੜ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਯਿਸੂ ਨੇ ਡੇਟਾ ਐਂਟਰੀ ਕੀਤੀ ਨਾ ਉਂਗਲ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਤੋਤੇ ਉੱਡ ਗਏ। ਫਿਰ ਯਿਸੂ ਔਰਤ ਵੱਲ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇੱਕ ਹੀ ਸ਼ਖਸ ਸੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਔਰ ਇੱਕ ਹੀ ਬੰਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਪੱਥਰ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਸੀ, और वो यीशु था, क्योंकि उसकी जात में कोई गुनाह नहीं था। लिखा, और यीशु ने उसकी आंखों की तरफ देख के कहा, क्या तुझे किसी ने मुजरिम नहीं ठहराया? कहती किसी ने नहीं। तो यीशु ने कहा, जा, फिर मैं भी तुझे नहीं ठहराता, मैं तुझे माफ करता हूं। हालेलुया। सो मेरे अजीजों, देख रहे हैं हम किस तौर से खुदा के कलाम से इन चीजों को सीख रहे हैं। पहला तीमुथियुस तीन पांच में लिखा है, कोई भी शख्स जब अपने ही घर का बंदोबस्त नहीं कर सकता, अपने बच्चों को कमाल संजीदगी से ताबे नहीं रख सकता, जब कोई अपने ही घर का बंदोबस्त करना नहीं जानता, तो खुदा की कलीसिया की खबरगिरी क्या करेगा? उन्होंने रजिस्टर फड़ाया कि तू ਸਾਡਾ अकाउंट लिख ला। क्या लिखा है? जब कोई अपने घर में मुख्तार ठीक नहीं, अपने घर के अंदर दयानतदार नहीं, अपने घर के निजाम में दयानतदार नहीं, एक छोटी जी कलीसिया नहीं संभाल ਸਕਣ ਡਿਆ, इतनी बड़ी संभाल लेगा? एक छोटी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं अदा कर पा रहा, इतनी बड़ी कैसे करेगा? आज खुदावंद का कलाम रियली हमें बहुत चैलेंज देता है। आखिरी बात और फिर हम दुआ करेंगे, और आज मैं खास दुआ करूंगा ऐसे लोगों के लिए जो फाइनेंशियल सफर कर रहे हैं, जिनके सोर्सेस बंद हो गए, कोई समझ नहीं आ रही क्या करें। ऐसे बच्चे जिनकी एजुकेशन बर्बाद हो गई है, कोई सोर्स नहीं, छोटी छोटी एज है उनकी और वो फैक्ट्रियों में काम कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं। तरस आना चाहिए। बाइबल में लिखा है यीशु को तरस आता था। ये जिम्मेदारी है हमारी सबकी। एज ए पेरेंट्स खुदा ने टैकल किया, as a church leader tackle किया, कौमों तक को खुदा ने टैकल किया हुआ है। मेरे अजीजों, फिलिप्पियों तीन बाब और उसकी सत्रह से उन्नीस आयत में लिखा है, क्योंकि बथेरे ऐसे हैं जिनका जिक्र मैं तुमसे बारहा किया है, अब भी रो रो के कहता हूं, वो अपने चाल चलन से मसीह की सलीब के दुश्मन हैं, उनका अंजाम हलाकत है। देख रहे हैं, बर्बाद हो जाएंगे। उनका खुदा पेट है। खुदा ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਪੇਟ। ਜਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਪੇਟ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਪੇਟ ਵੀ ਤੇ ਲੱਗਾ ਨਾ, ਤੇ ਪੇਟ ਲੱਗਾ ਤੇ ਤੂੰ ਹਰ ਗਲਤ ਸ਼ੈ ਪਈ ਜਾਏਗਾ ਅੰਦਰ। ਕੀ ਕਰੀਏ?
वो हलाक हो जाएगा। वो चलो ਜਦੋਂ ਹੋਣਾ ਉਦੋਂ ਹੀ ਸਹੀ, ਅਜੇ ਤੇ ਜੀਂਦੇ ਆ ਨਾ। पता ही नहीं, खुदा ही नजर नहीं ਆਉਂਦਾ, रूहुल कुद्दस ਦੀ कोई जुम्बिश नहीं अंदर, और खानदान बर्बाद हो जाते। उनका खुदा पेट है, यानी दे वर्शिप देयर डिजायर। पेट का ਕੀ मतलब है? ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਤੇ ਖ਼ਾਹਿਸ਼ ਵਧਦੀ ਨਹੀਂ, ख्वाहिशात बड़ी हुई हैं, ਰੱਜਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਜੇ ਉਹ ਫੇਰ ਵੀ ਭੁੱਖੇ ਦਾ ਭੁੱਖਾ ਹੀ है। लिखा तुम हलाक हो जाओगे। आए मेरे अज़ीज़ों, हम सब के लिए ये कलाम है। मैं तो आपको भी श्योर करूंगा। मैं इसलिए कहता हूं कि हमारा एक सिस्टम है, खुदा का शुक्र है पास्टर सालिक साहब ने इसको बहुत ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। हमारा फाइनेंशियल सिस्टम है, भाई इरफान, पास्टर इरफान साहब फाइनेंसेस को कंट्रोल करते हैं, हेड है उनके। आपको मैंने पिछली दफा भी कहा था, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਾਰਡ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲਿਖਾਉਂਦੇ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੋਰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਆ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੀ ਪਾਸਟਰਲ टीम आप तक पहुंचती है, उस पर नोट कराएं जो चंदा आप हमारे हेड ऑफिस के लिए भेजते हैं, जो पैसे आप सीएफपी को देते हैं, जो बरकत आप खुदा के लिए देना चाहते हैं, उसको मेक श्योर करें कि वो पैसा सही जगह पे जाना चाहिए। वो खुदा का है, किसी का नहीं है, किसी खादम का नहीं है, वो खुदा का हदिया है। खुदा के, खुदा ने हमारे दिलों में डाला है। इसको मेक श्योर करें, आप चेक करें, पूछें, अगर आपको शक पड़ जाए तो, is your money coming in the right position or not? गुनाह है करप्शन, इससे मुल्क बर्बाद हुए हैं, इससे कलीसियाएं खत्म हो गई हैं। इजराइल की हैकल आज तक नहीं बन सकी, वो रोते हैं हैकल के लिए, सिर्फ उनकी बदियों और बदकारियों की वजह से खुदा ने मलियामेट कर दिया उनका सारा कुछ। हमें डरना चाहिए ताकि क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान के पास इतना फंड हो कि इससे गरीबों, यतीमों, बेवाओं, एजुकेशन, कई प्रोजेक्ट यहां से चलें और ये कलीसिया के लिए बहुत बरकत का बाइस बने। हालेलुया। ये विजन है खुदा के अजीम खादम की। वो अमेरिका से पाकिस्तान आते हैं। बहुत अमेरिकन जो बंदे हैं ना, मैंने एक दफा एक अमेरिकन से पूछा तो वो ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਗਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕੋਈ ਜੰਨਤ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜੰਨਤ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਅਮਰੀਕਾ ਹੈ। I don't know, ਮੈਂ ਅਮਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ, लेकिन उनका ये मेरे साथ कमेंट था कि इतना अच्छा मुल्क है, इतनी वहां पे सोर्सेज हैं, आप इंजॉय करते हैं लाइफ को।
मैंने एक दफा अखबार में पढ़ा, एक्सप्रेस न्यूज के एंकर जावेद चौधरी ने आर्टिकल लिखा कि क्यों अमेरिकन किसी दूसरे मुल्कों में जाकर रहना पसंद नहीं करते, वो क्यों अपने ही मुल्क में रहते हैं, क्यों उनके अपने ही मुल्कों में सारे एसेट्स हैं। कहता है क्योंकि अमेरिका की पॉलिसी ऐसी है कि उनका एक एक शहरी खुशहाल है और मरने तक सिक्योर होता है। इसलिए आप दे देखें कि इतनी अच्छी लाइफ के बावजूद खुदा के खादम को खुदा के रूह ने कहा पाकिस्तान जाकर मेरे लोगों की केयर कर और उनके लिए गला बना, उनके लिए चर्च बना, उनके लिए प्रोजेक्ट खोल, उनके लिए खिदमत के काम पर कर, उनको अपलिफ्ट कर, उनकी मदद कर। और खुदा का खादम हर महीने एक बड़ी टिकट भर के लाखों में अपनी टिकट भरते हैं वो अपनी जेब से, और वो पाकिस्तान में आते हैं और कलीसिया के साथ मिलकर खिदमत करते हैं और खुदा के नाम को चला। मैं कहता हूं जोरदार क्लैपिंग करनी चाहिए हमें पास्टर सालिक के लिए। मैं बहुत इंस्पायर हूं इस, इस खुदा के खादम से। कोई लालच नहीं है इसके अंदर, एक रुपए का भी नहीं है। सब कुछ वो खुदा के लिए करना चाहते हैं, खुदा को देना चाहते हैं, इस मुल्क की गरीब कौम के लिए करना चाहते हैं, अपलिफ्ट होना करना चाहते हैं। इसलिए मैं कहूंगा डोनर को तसल्ली मिलनी चाहिए कि वो सीएफपी में उसके पैसे सिक्योर और बिल्कुल एक्यूरेट हैं, ताकि खुदा आपकी दहयकियों को बढ़ाए, आपके हदियों को बढ़ाए, आपकी इनकम को बढ़ाए। आपकी इनकम बढ़ेगी, सीएफपी की इनकम बढ़ेगी, आपकी सैलरीज बढ़ेंगी, हमारे लिए दहयकियां बढ़ेंगी, आप बिजनेसमैन बनेंगे, खुदा आपको और ज्यादा बिजनेसमैन बनाएगा और ये कलीसिया भी बढ़ेगी और आप भी बरकत पाएंगे और खुदा आपको जबरदस्त किस्म की फाइनेंशियल ब्लेसिंग मुहैया करेगा। और मैं ऑनलाइन लोगों को भी कहूंगा प्लीज इसको, इस टीचिंग को लें, अपनी चर्चेस को लें। मुझे बड़ा दुख होता है जब हम अपना तारुफ कराते हैं, मैं गरीब कलीसिया हूं। ये बहुत दुखी टाइटल है। बाइबल में तो लिखा तुम गरीब होकर भी अमीर तरीन कलीसिया हो। कभी अपने आप को अंडर एस्टिमेट ना करें। लोग पैसे से अमीर नहीं होते, लोग अपने करेक्टर से होते हैं, अपनी पर्सनालिटी से होते हैं, अपनी शख्सियत से होते हैं। खुदा, आसमान का खुदा किसी को पैसों से अमीर नहीं करता। कहता जिसके पास बेटा है उसी के पास जिंदगी है और वही दुनिया का अमीर तरीन शख्स है। हालेलुया। यीशु के लिए जोरदार तालियां। आए मेरे अज़ीज़ो, इस टीचिंग से हमने सीखा है, चैलेंज है मिला हमें जिसमें हम सब शामिल हैं। मैं चाहूंगा ऐसे लोग खड़े हों, बाकी नहीं हों, जिनके कारोबार ठप हैं, जो मियाँ बीवी हैं लेकिन कोई रुपया पैसा घर में नहीं आ रहा, आता है तो उजड़ जाता है, शराबें पी ले जाती हैं, नशा ले जाता है। प्लीज अपनी जगह पे खड़े हो। आपका अगर कारोबार ठप है, मुझे खुदा के रूह ने अपनी, जब मैं शख्सी दुआ मजबे पे कर रहा था, यकीन करे जब मुझे खुदा के रूह ने कहा ना तूने ये दुआ करानी है, मैं रोने लग पड़ा, मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए। मैं क्या खुदावंद मैं जरूर अपॉर्चुनिटी दूंगा ताकि तू लोगों को डेवलप करना चाहता है। जिनके फाइनेंशियल पोजीशन वीक हैं, जो ऐसे बच्चे भी खड़े हों जो पढ़ नहीं पा रहे और उनके पढ़ने की वजह रुपया पैसा है, जो सफर कर रहे हैं, उनका बाप कमा नहीं पा रहा, उसका बाप बीमार हो गया है और उनकी वजह से उनके ऊपर बड़ा प्रेशर बिल्ट हो गया है, कुछ अनहोनी हो गई है, कुछ अनसर्टनिटी हो गई है, गैर यकीनी हो गई है, एकदम से पासा पलट गया है मेरे अजीजों। लेकिन मेरे अजीजों, बाइबल का खुदा जिंदा खुदा है। बाइबल में लिखा आसमान मेरा है, जमीन मेरी है, जंगल का एक एक जानवर मेरा है, एक एक दरख्त मेरा है, मैं एक एक परिंदे को नाम बनाम जानता हूं। ज़बूर पचास में खुदा ने कहा आसमान मेरा है, ये सारी चीजें मेरी हैं। और रामन ठाकरासी यीशु के नाम से आज खुदावंद गुर्बत की जंजीरें यीशु के नाम से टूटे। Come out in the name of Jesus. ऐसे बिजनेस जो ब्लॉक हुए हुए हैं, दिमाग लॉक हो गया, कोई सोर्स, कोई हिकमत नहीं मिल पा रही, यीशु के नाम में तेरे दिमाग में आइडियाज आना शुरू हो जाएं, तुझे स्ट्रेटजीज मिलना शुरू हो जाएं, पाक रूह तुझे तरीके बताना शुरू कर दे। यीशु के नाम से तेरी आज गुर्बत, तेरी फाइनेंशियल क्राइसिस को मैं यीशु के नाम से हुक्म देता हूं, तेरे खानदान से आउट हो जा। ऐ गुर्बत की बदरूह, तो जो बाज दफा लोगों को ऑप्रेस्ड करती है और उनके वसाइल और सोर्सेस को कंट्रोल लेती है, यीशु के नाम से मैं तुझे कैंसिल करता हूं। Out in the name of Jesus. ऐसी बेटी बेटियां जिनकी एजुकेशन, उनके घर में कोई माली वसाइल नहीं है, खुदावंद यीशु के नाम में आज मुआजिज़ा कर उनके लिए। वो पढ़ें, उनको ऐसे काउंसलर मिलें, ऐसे वसाइल मिलें, वो अपनी एजुकेशन जारी कर सके। क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान की कलीसिया का एक एक शख्स एजुकेटेड हो, खुदावंद पढ़ा लिखा हो, बिजनेसमैन हो, अच्छी जॉब्स पर हो। मैं तेरे से खुशहाली मांगता हूं, अपनी कलीसिया की खुशहाली मांगता हूं। जो हमें ऑनलाइन सुन रहे हैं उन पर, उनकी सैलरीज पर बरकत मांगता हूं। ये तुझे दिल से दें खुदावंद, इनके वसाइल बढ़ेंगे, ये तुझे और तेरे लिए दिल खोल के देंगे।
मैं दुआ करता हूं खुदावंद आज हमारे जितने बिजनेसमैन लोग हैं जिनको खुदावंद तूने बड़ी अच्छी पोस्टों पे खड़ा किया है, उनको ब्लेस कर खुदावंद। उनके अंदर भी रोयाएं डाल ताकि वो कलीसिया के साथ जरूर खुदावंद अपनी स्ट्रेटजीज में मदद करें। तेरे खादम को ऐसे लोग मिलें खुदावंद जो इस पॉलिसीज के अंदर उसके लिए मददगार हो सके, जो फाइनेंशियल बेहतर मशवरे दे सकें और ज्यादा बेहतर मददगार के तौर पे हो सकें। खुदावंद ये पूरा सेटअप तेरे जलाल से भर जाए और तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। खुदावंद जिनके घरों में अनहोनी हो गई है, हस्बैंड छोड़ गया है, बाप मर गया है या बाप जॉबलेस हो गया है, बच्चे सफर पे चले गए हैं, यीशु के नाम में खुदावंद उनकी केयर कर, क्योंकि जिस तरह एक परिंदा भी भूखा नहीं सो सकता, तेरे दीदार के तालब कभी मायूस नहीं होंगे। खुदावंद आज की ये टीचिंग फाइनेंशियल बरकत के साथ जुड़ी हुई है। यीशु के नाम में हमारे सैलरियों पर बरकत आ जाए, हमारे रुपए पैसे पर बरकत आ जाए। खुदावंद हम तुझे खुशी से देने के लिए अपने दिल के अंदर इस बोझ को फील करें। हमारे हदिया जात पर बरकत आ जाए। क्रिश्चियन फेलोशिप ऑफ पाकिस्तान का फंड खुदावंद सरप्लस में चला जाए। खुदावंद हमारे कभी कमी की तरफ ना जाए बल्कि बढ़ते चले जाएं। अपने खादम को खुदावंद बड़ी हिकमत और दनाई दे ताकि वसाइल सोर्सेस बढ़े खुदावंद, और तेरा नाम इज्जत और जलाल पा जाए खुदावंद। और रमा का शीला रमन थारा ग्रोशीरी, ओ हालेलुया। ओ मैं दुआ करना चाहता हूं ऐसे जो बीमार हैं कि छोटी सी दुआ और फिर हम कम्युनियन की तरफ जाएंगे, वो भी प्लीज खड़े हो जाएं अगर बीमार आए हुए हैं। यीशु के नाम से अपनी बीमारी की जगह पे हाथ रखें। In the mighty name of Jesus, यीशु के नाम से। खुदावंद तू डॉक्टरों का डॉक्टर है, तू ही बेहतरीन कंसल्टेंट है। यीशु के नाम से तेरी बीमारी, तेरा ब्लड प्रेशर, तेरे जादू तवीस, तेरी डिमोनिक पावरें, हर किस्म की ईवल स्पिरिट्स, हर किस्म की शुगर, हर किस्म की अर्ली मौत, हर किस्म का कैंसर, हर किस्म की डिस्ट्रक्टिव स्पिरिट्स, हर किस्म के गुर्दों के फेल हो जाने की बीमारियां, जिगर की बीमारियां, हर किस्म की लानतें, ट्यूमर्स, हर किस्म की दर्दें, हर किस्म की पथरियां यीशु के नाम से आउट हो जाएं इन बदनों से। Cancel in the name of Jesus, क्योंकि तू शाफी खुदा है। तेरा शुक्र करता हूं, तूने हमें सेहत दी है और तंदुरुस्ती बख्शी है। तेरे लोग डिलीवर हों और हील हों और तेरा नाम इज्जत और जलाल पाए। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दस के नाम से आमीन, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू। तशरीफ रखें। हालेलुया, वंडरफुल जीसस। आए तशरीफ रखें, प्लीज बैठ जाएं।